जय हिंद दोस्तों, आप यकीन नहीं करोगे, मैं पिछले तीन साल से CUET एग्जाम के ऊपर कंटेंट बना रहा हूं। जब से पहला CUET का सेशन आया है तब से लेकर आज तक ना जाने कितने हजारों बच्चों को मैंने उनके ड्रीम यूनिवर्सिटी तक पहुंचने के लिए उनको पर्सनली गाइड करा है, मेंटोर करा है, बिना किसी बच्चों से एक भी रुपए लिए, ना ही किसी ब्रांड के सामने अपना सिर झुकाए, खुद इंडिपेंडेंटली मैंने काम करा। इसीलिए आज के समय लाखों बच्चे मेरे से प्यार करते हैं। और दूसरी तरफ बहुत से ऐसे बड़े-बड़े so called edtech company, edtech channels हैं जो आपके सामने डेली डेली आपको, आपको रजिस्ट्रेशन फॉर्म के लिए, डेली एप्लीकेशन फॉर्म के लिए वीडियो डालेंगे कि आज फॉर्म आ गई, आज ये हो गया, वो हो गया, क्योंकि उनको पता है कि उससे उनको रीच मिलेगा और एंड में जाकर वो आपको एक कोर्स बेचते हैं। उनका मोटिव ही यही है कि उनका कोर्स कैसे भी बिकना चाहिए। बदले में आप इरिटेट क्यों ना हो जाओ, उससे फर्क नहीं पड़ता, आप कितना भी डिप्रेस हो जाओ, आपका Board Exam चल रहा है, घंटा फर्क नहीं पड़ता। लेकिन यह काम हम नहीं करते हैं। मैं चाहता हूं कि आपका एग्जाम निकले और आपका एग्जाम मैं निकलवा के रहूंगा, इसका मैं तुमको वादा करता हूं। मैं तुमको रियलिटी चेक दूंगा जो बाकी लोग जो, जो तुमको नहीं देंगे, क्योंकि बाकी लोगों ने ये बातें अगर तुमको बता दी तो उनका कोर्स नहीं बिकेगा। लेकिन मैं तुमको एकदम रियलिटी चेक दूंगा। आज की वीडियो में मैं आपको चार वो प्रैक्टिकल टिप्स बताऊंगा जिसको अगर आप अपने CUET एग्जाम के प्रिपरेशन में लगाते हो तो आपका ये एग्जाम 100% निकलेगा। इसका मैं आपको गारंटी देता हूं। मैं कोई कोर्स नहीं बेचने वाला हूं, ना ही ये किसी प्रमोशन के ऊपर वीडियो है, ना मैं किसी कॉलेज को रिव्यू कर रहा हूं, नथिंग। जो है बिल्कुल रॉ है और आपके सामने है। आप बस सुनते रहिए, बस सुनिए और इस चैनल पर बने रहिए, हमसे प्यार करते रहिए, जुड़े रहिए। बात खत्म। सुनो मेरी बात, सबसे पहले जो सबसे पहला जो आपको टिप मैं दे रहा हूं, इसको अपने दिमाग में डाल लो, कान खोलकर सुन लो कि आपका जो CUET एग्जाम 2024 है ये बहुत इजी होने वाला है। This is going to be very easy exam, CUET 2024, बात खत्म। बहुत इजी एग्जाम रहेगा आपका इस साल का। पिछले साल के कंपैरेटिवली इस साल का एग्जाम बहुत मॉडरेट रहेगा। अगर आपने पिछले साल का जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन था 2023 वाले सेशन का पीवाईक्यू, उसको अगर आपने देखा है, अगर आपको वो अभी भी मॉडरेट लगता है तो इस साल का पेपर उससे भी लो आएगा। अब वो कैसे आएगा, मेरी बात सुनो, ये मैं खुद नहीं बोल रहा हूं, ये एक बहुत बड़े रेपुटेड आर्टिकल ने इस बात को छापा है, बहुत बड़े प्रेस ने छापा है और खुद यूजीसी के चेयरमैन एम जगदीश जी ने यह बात अपने मुंह से कही है। सुनो मेरी बात, ये बातें जानना तुम्हारे लिए जरूरी है। यहां पर साफ कहा गया है, ध्यान से देखो, है कि a moderate difficulty level in an entrance test for university admission can contribute to reducing students reliance on coaching centres. अब जो एनटीए है, जो यूजीसी है, वो चाहती है कि अब आपका जो CUET एग्जाम हो वो इजी हो, ताकि आपको कोचिंग्स के ऊपर डिपेंड ना होना पड़े, ये उनका कहना है। उसके बाद we want, ये यूजीसी के चेयरमैन ने खुद कहा है, we want to keep the difficulty level of the questions in CUET UG moderate, moderate, because students are more likely to perceive it as a fair and manageable challenge.
यूजीसी के चेयरमैन खुद कह रहे हैं कि उनको CUET के इस साल के पेपर को मॉडरेट लेवल का रखना है, इजी लेवल का रखना है, ताकि स्टूडेंट्स को एक फेयर कंपटीशन मिल सके। ऐसा नहीं हो कि किसी का पेपर बहुत हार्ड आ गया, किसी का पेपर बहुत इजी आ गया। यह नहीं होने वाला है इस साल। इस साल का पेपर बहुत ही मैनेजेबल होने वाला है। इस साल का पेपर ऐसा होगा कि हर एक बच्चा पढ़ाई करके, ढंग से पढ़ाई करके लास्ट के एक महीने में भी इस एग्जाम को निकाल सकता है। यह रियलिटी चेक है। और यह बात तुमको कोचिंग सेंटर वाले नहीं बोलेंगे, क्योंकि उनको पता है कि अगर तुमको यह बात पता चल गई तो तुम उनका कोर्स क्यों लोगे। वो तुमको और डराएंगे कि CUET नजदीक है, CUET एग्जाम बहुत बड़ा है, CUET नहीं निकला तो ये हो जाएगा। ऑब्वियसली CUET एग्जाम बड़ा है, लेकिन CUET एग्जाम क्यों नहीं निकलेगा? डेफिनेटली निकलेगा भैया। वो तुमको डराते हैं ताकि उस डर के अंदर आके तुम उनका कोर्स परचेस कर सको। इस बात को समझ लो तुम। और वही चीज हम फ्री ऑफ कॉस्ट पे अपने टेलीग्राम पे प्रोवाइड कर रहे हैं। अपने टेलीग्राम पे हम फ्री ऑफ कॉस्ट में सारी मटेरियल रिसोर्सेज सब कुछ दे रहे हैं, तो भैया उसको तुम ज्वाइन कर लो फ्री में, बिना तुमसे एक पैसा लिए। तो जाओ, उसकी लिंक, हमारी टेलीग्राम की लिंक जो है कमेंट में पिन है, डिस्क्रिप्शन में हर जगह गिवन है, उसको ज्वाइन करो। अब सेकंड नंबर, जो सेकंड नंबर टिप रहेगी, अब काम की बात करते हैं कि आपको पढ़ना कैसे है, क्या पढ़ना है। अब देखो मैं तुमको अभी प्रॉपर बताता हूं कि सबसे पहले जब हम डोमेन्स की बात करते हैं ना, सबसे पहले when we are talking about the domains, तो इसमें तुमको एक बात ध्यान रखना है कि सिर्फ तुमको एनसीईआरटी पे फोकस करना है। एनसीईआरटी कौन सा? अपना Class 12th वाला, that's it, बस इसके अलावा तुमको कुछ और नहीं करना है। तुमने जो Class 12 में जो भी पढ़ा है, जो भी तुम्हारा सिलेबस है, बस तुमको वही पढ़ना है। चाहे तुम हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटिकल साइंस या फिर तुम economics, physics, chemistry, maths, accountancy, eco कुछ भी दे रहे हो, बीएसटी, कॉमर्स, कुछ भी, तुमको सिर्फ और सिर्फ अपने Class 12 के एनसीईआरटी पे फोकस करना है, उसके अलावा कुछ भी नहीं। और जब हम बात करते हैं प्रैक्टिकल या न्यूमेरिकल वाले सब्जेक्ट जैसे कि मैथमेटिक्स, फिजिक्स, केमिस्ट्री, तो उसमें जो तुम्हारा जो भी बुक तुम मार्केट से उठा रहे हो, जैसे एससी शर्मा हो गई, एचसी वर्मा हो गई, या फिर तुम्हारे आर एस अग्रवाल हो गई, या अकाउंटेंसी में टीएस गरवाल हो गई, तो उसमें उन बुक्स को प्रेफर करो जो तुमने ट्वेल्थ में पढ़ा है। उसके अलावा तुम्हें कुछ भी एक्स्ट्रा पढ़ने की जरूरत नहीं है, तुम्हारा एग्जाम निकल जाएगा मेरे भाई। तुमको कुछ भी नहीं करना है। तुमको क्या करना है कि तुमको सिर्फ और सिर्फ एनसीईआरटी पे फोकस करना है। जितना हो सके तुमको उतना एनसीईआरटी पे फोकस करना है। एनसीईआरटी को फोकस करने से ही तुम्हारा CUET निकल जाएगा। इसके अलावा तुमको कुछ और दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है, बात खत्म। और जब हम बात करते हैं प्रैक्टिस की, तो तुमको जाकर ऑनलाइन इस तरीके से मॉक टेस्ट देना है। ऑनलाइन की बात कर रहा हूं, मार्केट में तरह तरह की बुक मिलती है आज के टाइम पे, लेकिन तुमको ऑनलाइन लगाना है। मार्केट से बुक लेना चाहो तो ले लो, लेकिन ऑनलाइन जाकर के तुमको मॉक टेस्ट देना है हर एक डोमेन का। अब ये ऑनलाइन मॉक टेस्ट तुमको कहां मिलेगा? इस तरीके का इंटरफेस तुमको ऑनलाइन देखने को मिलेगा। ये तुम अपने लैपटॉप या मोबाइल फोन से दे सकते हो। लैपटॉप से देना, कंप्यूटर से देना ज्यादा अच्छा समझ आएगा, ठीक है। ये आपका क्वेश्चन पैलेट खुल जाएगा, ये आपका क्वेश्चन होगा, एग्जैक्ट सेम एक्सपीरियंस आपको वही मिलेगा जो आप अपने जाकर दोगे, जो आप अपने CUET में सीबीटी मोड पे देने वाले हो, सेम एक्सपीरियंस तुमको ऑनलाइन मिलेगा। अब ये कहां तुमको मिलेगा, ये मॉक टेस्ट वगैरह कहां, तो उसके लिए सिंपली ये भी मैंने फ्री ऑफ कॉस्ट में डलवा दिया है। यहां पर हमारे टेलीग्राम को ज्वाइन करना, तेरह हजार से बच्चे इसको ज्वाइन कर चुके हैं, तेरह हजार से भी ज्यादा। इसकी लिंक कमेंट में पिन है टेलीग्राम की। टेलीग्राम पे जैसे ही तुम आओगे यहां पे तुमको पिंड मैसेज मिलेगा। पिंड मैसेज पे जैसे ही तुम क्लिक करोगे तुम्हारे सामने ये लिंक खुल जाएगा, CUET ऑफिशियल मॉक टेस्ट का लिंक। दस हजार से भी ज्यादा बच्चे इस पे जुड़ चुके हैं, इस वेबसाइट को खोल चुके हैं और ये फ्री ऑफ कॉस्ट है। इस लिंक पे क्लिक करना, तुम वैसे वाले फ्री ऑफ मॉक टेस्ट में पहुंच जाओगे जो तुम अपने लैपटॉप से दे सकते हो और तुमको कुछ नहीं करना है। और इस टेलीग्राम पे जुड़े रहना, ठीक है, सिंपल सी बात है। अब हम बात करते हैं कि नेक्स्ट, ये डोमेन का सिस्टम खत्म। अब जब हम बात करते हैं लैंग्वेज टेस्ट की, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। आपको क्या करना है कि you need to focus on grammar. आपको ग्रामर में बहुत ज्यादा फोकस करना है। जब हम बात करते हैं लैंग्वेज टेस्ट की, हिंदी हो गया, इंग्लिश हो गया, मराठी हो गया, गुजराती हो गया, तो उसमें लैंग्वेज में आपको हर एक लैंग्वेज टेस्ट में जो भी कोर जो आपका सब्जेक्ट है उसमें आपको ग्रामर में फोकस करना है। मैं बार बार बोल रहा हूं, जो लैंग्वेज टेस्ट होता है, जितने भी बच्चे नए हो, लैंग्वेज टेस्ट के अंदर वो पेपर नहीं आता है जो आपके Class 12 का लैंग्वेज है। मैं बार बार बोल रहा हूं, जैसे अभी Class 12 में आप इंग्लिश का पेपर दे रहे हो और अगर आप CUET में भी इंग्लिश का पेपर देने जाओगे तो वो दोनों इंग्लिश पेपर अलग होगा। हिंदी का पेपर जो आपका ट्वेल्थ में है वो CUET में नहीं होगा, समझ रहे हो। तुम्हारे Class 12 में अभी क्या है, अभी तुम्हारे Class 12 में लिटरेचर है, अभी तुम लिटरेचर पढ़ते हो, अभी तुम नोवेल पढ़ते हो, ये सारी चीजें तुम्हारी होंगी ट्वेल्थ में, है ना। जैसे फ्लेमिंगो हो गया, विस्तास हो गया, जो तुम इंग्लिश में पढ़ रहे हो, नोवेल तो खैर अब नहीं है तुम लोग का। लेकिन जब हम बात करते हैं CUET का, तो CUET एग्जाम में तुम्हारा ग्रामर आने वाला है, तो तुमको अपने ग्रामर को स्ट्रांग करना है। ग्रामर में जितना भी noun, verb, adverb, adjective, pronoun, preposition, ये जितने भी टॉपिक्स है ना, इससे भी ज्यादा टॉपिक तुमको क्लियर कर लेना है। बात खत्म। अगर तुमने अपना ग्रामर का बेस क्लियर कर लिया तो तुम्हारा निकल गया CUET, बात खत्म। तुमको लैंग्वेज में 200 में से कम से कम 190 लाने से कोई नहीं रोक सकता और एक महीना मोर देन इनफ है। और दूसरा तुमको क्या करना है कि तुमको ज्यादा से ज्यादा रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन पे फोकस करना है। रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन मतलब क्या, पैसेज। पैसेज को बनाने का तरीका तुमको पता होना चाहिए। पैसेज को बनाने का तरीका कैसे पता चलेगा भैया, यूट्यूब पे ना जाने कितने टीचर है जो तुमको इंग्लिश पढ़ा रहे हैं फ्री ऑफ कॉस्ट में, जो तुमको एसएससी के लेवल का पढ़ा रहे हैं, तो CUET कौन सी बड़ी बात है। तो CUET के लिए तुम एक महीना, एक महीना बस जम के दे दो, चाहे वो इंग्लिश हो, हिंदी हो, मराठी, गुजराती, बंगाली, तमिल, तेलुगु, कुछ भी लैंग्वेज हो, तुम Crack कर सकते हो विद इन अ वन मंथ, बस और कुछ नहीं करना है। क्लियर? Very good. And इसके बाद थर्ड नंबर जो तुम्हारे लिए टिप रहेगी वो है भैया जीके, करंट अफेयर एक्सेट्रा तुमको पढ़ना है for general test. General test is very important. देखो बिना जनरल टेस्ट के अगर तुम CUET में उतरते हो ना तो तुम्हारे लिए बहुत बड़ा लॉस का सौदा है। जनरल टेस्ट को भूल करके भी स्किप मत करना, क्योंकि बहुत सारे ऐसे कॉलेज यूनिवर्सिटी है जो तुमको केवल जनरल टेस्ट के मार्क्स पे एडमिशन दे देंगे, इवन दिल्ली यूनिवर्सिटी भी दे देगी, not only on general test but still अगर तुम्हारा बीए ऑनर्स करना है, बीकॉम ऑनर्स करना है, बीएससी ऑनर्स करना है और अगर वो नहीं हो पाता है तो तुम बीए प्रोग्राम, बीएससी प्रोग्राम या तुम, अ, बीकॉम प्रोग्राम भी कर सकते हो जनरल टेस्ट के मदद से। तो तुमको जनरल टेस्ट जरूर देना चाहिए। बीएचयू, जेएनयू, जामिया, इलाहाबाद यूनिवर्सिटी, हर यूनिवर्सिटी में जनरल टेस्ट की रिक्वायरमेंट है।
और अगर तुमको जनरल टेस्ट की तैयारी करनी है तो तुमको जीके पे फोकस करना पड़ेगा, तुमको करंट अफेयर पे फोकस करना पड़ेगा और जनरल टेस्ट के लिए एक सेपरेट बुक तुमको ले लेना है। अब ये एक बुक का पिक्चर है जो कि मैं रिकमेंड बिल्कुल भी नहीं कर रहा हूं, बस एज अ सैंपल के तौर पे तुमको दिखाने के लिए बोला हूं कि तुमको जैसे जनरल टेस्ट हो गया, सॉरी जनरल नॉलेज हो गया, जो तुम्हारा जीके होता है, करंट जीके, स्टैटिक्स जीके, जो करंट अफेयर होता है, वो सारी चीजें तुमको पढ़ना है, वो क्लियर करना है। उसके बाद तुम्हारा जनरल मैथमेटिक्स जो होता है वो क्लियर होना चाहिए, न्यूमेरिकल एबिलिटी क्लियर होना चाहिए, तुम्हारा क्वांट्स क्लियर होना चाहिए, लॉजिकल रीजनिंग क्लियर होनी चाहिए, ये सारी चीजें तुमको पता होनी चाहिए। प्रो टिप दे रहा हूं तुमको, लास्ट आठ से दस महीने का अंदर जितना भी करंट अफेयर हुआ है, मतलब भारत का या वर्ल्ड लेवल में भी, लास्ट आठ से दस महीने का, उसको पढ़ लो। इसके लिए डेडिकेटेड बुक तुमको मार्केट में मिल जाएगी, उसको ले लो, हो जाएगा, बात खत्म, और कुछ नहीं करना इसके अलावा, ठीक है। और बात करें मैथ्स और रीजनिंग की, तो वो तुमको क्लास एट तक के लेवल की आनी चाहिए। क्लास एट तक की लेवल की तुम्हारी मैथ्स और रीजनिंग क्लियर होनी चाहिए, बेसिक मैथमेटिक्स तुमको क्लियर होना चाहिए, तभी तुम्हारा एडमिशन हो पाएगा, नहीं तो नहीं होगा, नहीं तो जनरल टेस्ट नहीं निकलेगा, सिंपल सा बात है। तो अभी मैंने कोई बुक रिकमेंड नहीं करा है, अगर तुम बोलोगे तो मैं एक बुक के ऊपर वीडियो बना दूंगा, उस बुक को देख करके तुम ले सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, बहुत बढ़िया बुक होगी, ठीक है। जो भी मैं रिकमेंड करूंगा तुम कमेंट कर देना, ठीक है। लेकिन तुमको जनरल टेस्ट के लिए एक सेपरेट बुक ले लेना चाहिए मेरे हिसाब से, ठीक है, क्लियर रहेगा, क्योंकि जनरल टेस्ट आज तक तुमने अपने Class 12 में नहीं पढ़ा है, बिल्कुल नया चीज है तुम्हारे लिए, करंट अफेयर, रीजनिंग, ये सब नया होगा तुम्हारे लिए, लेकिन ये सारी चीजें विद इन अ मंथ तुम Crack कर सकते हो। क्लियर, वेरी गुड। अब लास्ट जो सबसे बड़ा ब्रह्मास्त्र मैं तुमको दे रहा हूं, सबसे बड़ा रामबाण, वो है प्रो टिप्स, गोल्डन टिप्स। ये गोल्डन टिप्स जानने से पहले एक और चीज मैं तुमको बता दूं कि भैया हमारा एक और ना प्यारा सा चैनल है, ये देखो, ये जो चैनल है भैया ये है Mrinmoy Finance. प्रमोशन नहीं कर रहा हूं, बेच नहीं रहा हूं, मतलब बता रहा हूं भैया, एकदम दिल से बता रहा हूं। Mrinmoy Finance करके हमारा चैनल है, जहां पर हम फाइनेंस से रिलेटेड, स्टॉक मार्केट से रिलेटेड, इन्वेस्टमेंट से रिलेटेड हर एक चीज, हर एक वीडियो मैं खुद तुमको बना बनाकर पढ़ाता हूं। ये देख रहे हो, एक एक घंटे के वीडियोस मैंने अपलोड कर रखे हैं, लेक्चर अपलोड कर रखे हैं। ये सारी चीजें तुमको फ्यूचर में पैसे कमाने में मदद करेंगी। तुम्हें अगर जीवन में पैसा कमाना है तो तुमको ये फाइनेंस जानना जरूरी है, जो कि स्कूल कॉलेज में नहीं सिखाया जाता, लेकिन रियल लाइफ में यही मांगता है। तो इस चैनल की जो लिंक है ये भी कमेंट में पिन है, Mrinmoy Finance, तुम खुद भी सर्च कर सकते हो, देख लेना। अगर पसंद आता है तो ही आना, वीडियो को देखना, अगर नहीं आता है तो कोई दिक्कत नहीं, मत आओ चैनल पे, ठीक है। Mrinmoy Finance, बात खत्म। अब लास्ट जो गोल्डन टिप मैं आप लोगों को देना चाहता हूं, इसे ध्यान से सुन लो मेरी जान। जो गोल्डन टिप है, चार गोल्डन टिप कि भैया एक month, one month is enough for CUET। एक महीना इनफ है आपके CUET एग्जाम को निकालने के लिए। अगर आप अभी अपने Board Exam के प्रेशर पे दबे हो तो कोई दिक्कत नहीं है, तुम बस अपना डोमेन्स को क्लियर रखो, क्योंकि डोमेन में तुमको और कुछ नहीं करना है। जो भी तुमने ट्वेल्थ में पढ़ा है that's it, वही आने वाला है। एक दो डिलीटेड चैप्टर हो सकता है आ जाए तो तुम वो कवर कर लोगे, लेकिन एक डेढ़ महीना is more than sufficient. अभी से भी तैयारी करते हो थोड़ा थोड़ा करके और बोर्ड्स के बाद अच्छे से करते हो तो निकल जाएगा। मैं ये नहीं कहूंगा कि तुम टॉप कर जाओगे, क्योंकि टॉप करने के लिए थोड़ा ज्यादा मेहनत करना पड़ेगा, लेकिन अच्छा स्कोर आ जाएगा और दिल्ली यूनिवर्सिटी जैसे बड़ी यूनिवर्सिटी के अच्छे कॉलेज में एडमिशन हो जाएगा, तो वन मंथ के अंदर इजीली Crack कर सकते हो।
और मैं तुमको लिख के देता हूं, पेपर पे साइन करके दे दूंगा कि जैसे ही वन मंथ पास आएगा ना, ये कोचिंग वालों के जो फीस है ना वो ड्रास्टिकली गिरेंगे, ये डेली कोई नया बैच लॉन्च करेंगे, डेली देख लेना, मैं ये लिख के देता हूं तुमको, ऐसा जरूर होगा, ठीक है। मेरी बात तुमको तब याद आएगी, ठीक है। कोई दिक्कत नहीं है, मैं किसी पर्टिकुलर इंसान को टारगेट नहीं कर रहा हूं, नहीं तो तुम लोग कमेंट करने लगते हो, मुझे पता है आजकल, कोई दिक्कत नहीं है। चलो आगे बढ़ते हैं कि तुमको focus on class twelfth only, जो कि मैं बार बार बोल रहा हूं कि डोमेन के लिए सिर्फ और सिर्फ Class 12 पे फोकस रखो। अभी तुम्हारा Board Exam चल रहा है, जितना हो सके डोमेन को अपना स्ट्रॉन्ग कर लो, क्योंकि यही पेपर तुमको देना है आगे भी। बात खत्म, इसके अलावा और कुछ नहीं देना है। इलेवेंथ का नहीं आएगा, जो ट्वेल्थ में पढ़ा है बस वही आएगा। क्लियर? Very good. इसके बाद तुमको क्या करना है कि एटलीस्ट तीन डोमेन, एक लैंग्वेज और जनरल टेस्ट का पेपर तुमको देना है। एटलीस्ट तीन डोमेन, एक लैंग्वेज और जनरल टेस्ट, ये एक ऐसा कॉम्बिनेशन होगा जिससे तुम भारत के ज्यादातर यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेने के लिए एलिजिबल हो जाओगे। It is the most perfect combination for CUET exam. तो ये कॉम्बिनेशन जरूर रखना, हो सके तो चार डोमेन लेना है ले लो, लेकिन तीन डोमेन एक लैंग्वेज जनरल टेस्ट तो बनता है। बात खत्म, क्लियर। एंड लास्ट, अगर तुमको CUET एग्जाम में टॉप करना है, अच्छा स्कोर लाना है, तो तुमको कंटिन्यूअसली मॉक टेस्ट लगाना पड़ेगा एंड प्रीवियस ईयर क्वेश्चन तुमको देखना पड़ेगा। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से तुमको क्वेश्चन के लेवल का अंदाजा लग जाएगा कि CUET का एग्जाम किस स्तर पे आता था और अब किस स्तर पे आएगा, तो तुमको एक आइडिया लग जाएगा। एंड तुम जितना मॉक टेस्ट लगाओगे, जितना ज्यादा कोशिश करो ऑनलाइन लगाओ, क्योंकि ऑनलाइन ही एग्जाम देने जाना है, तो जितना ऑनलाइन मॉक टेस्ट लगाओगे उतना ज्यादा तुम्हारी प्रैक्टिस होते चली जाएगी। बात खत्म। अगर तुमने ये CUET एग्जाम निकाल लिया, उसके बाद अपन एक मस्त सा मीटअप करेंगे, दिल्ली मुंबई कहीं भी जहां भी तुम्हारा एडमिशन होगा, जितने भी ज्यादा बच्चे जहां पर जाएंगे, एक मस्त मीटअप करेंगे, बैठेंगे, वन टू वन बातें करेंगे, तुम अपनी बातें सुनाना दिल की, हम अपनी बातें सुनाएंगे, मस्त भैया बहन सब कोई बैठ के बात करेंगे, पार्टी चलेगी तुम्हारी, तुम पार्टी दोगे मुझे क्योंकि भैया तुम्हारा एग्जाम निकला है, मैं बैठ के पेल के खाऊंगा, मजा आएगा, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, मिलेंगे, मस्त बातचीत होगी, तुम अपने भैया की तरह हमको समझो, कोई भी दिक्कत आती है कमेंट कर देना। क्लियर? वेरी गुड, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए love you, tata, bye bye, जय हिंद।